आज हम बनाएँगे Veg Mayo Sandwich. इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में भी स्वादिष्ट है। इसे आप बच्चे के टिफिन में दीजिए या मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में लीजिए। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये सबसे पहले हमें चाहिए एक बाउल। अब इसमें हम डाल लेंगे एक कप बारीक कटे हुए पत्ता गोभी, ग्रेट किए हुए गाजर एक कप, एक कप टमाटो यानी दो, दो बारीक कटे हुए प्याज, धनिया के पत्ते, हाफ चम्मच जीरा पाउडर, हाफ चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक यानी एक चम्मच। अब ये हमने लिया है मेयोनीज। मेयोनीज हमने ढेर सारे इसमें मेयोनीज हमने इसमें डाल रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये जितना आपको, आपको डालना है आप अपने पसंद के हिसाब से इसे डाल लीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। मुझे थोड़ी सी ज़्यादा मेयोनीज मतलब मैं इसमें डाली हूँ क्योंकि मेरे बच्चे बहुत इसे खाते हैं खुश होकर। जब भी मैं मेयोनीज सैंडविच बनाती हूँ तो बच्चे बहुत खुश होते हैं, तो मुझे इसलिए थोड़ी सी मैं इसमें ज़्यादा मेयोनीज डाल के इसे मैं बना रही हूँ। और इसे इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए हमारे अच्छे से मिक्स हो गया है। आप जो भी वेजिटेबल्स भी जो भी लें आप अपने पसंद के हिसाब से आप इसे ले सकते हैं। इसमें से कोई चीज़ आपको अगर पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं जो डाला हूँ वही डालना ज़रूरी है। अब इसे हम साइड कर लेते हैं। अब इसे हम लेंगे एक ब्रेड, इसमें से एक ब्रेड निकाल लेते हैं। अब साइड के किनारे जो ब्राउन कलर है इसे हम कट कर लेनी है। इसे इस तरह से काट लीजिए और इसे फेंके नहीं, इसे ब्रेड क्रम बनाने में इसे आपकी मदद हो सकती है। आप इसे बीच में इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से कट लेनी है। अब इसके ऊपर में जो हमने मेयोनीज वेज मिक्सचर हमने तैयार किए हैं उसे इसके ऊपर डाल लेंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा मोटे पतला जैसे भी आप चाहते हैं उसी हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए। आप उसके ऊपर डाल लीजिए दूसरी कट जो ब्रेड है इसे डाल लीजिए। ये हमारे हो गए तैयार। और नहीं तो आप इसी तरह से दूसरी और दो ब्रेड ले लीजिए, इसे भी साइड इस तरह से काट लीजिए और इसे साइड कर लेते हैं।
अब इसके ऊपर भी इसे भी हम डाल देंगे। जो मेयोनीज मिक्सचर हमने तैयार किए हैं, इसके ऊपर भी डाल दीजिए एक मोटी परत से। आपको जैसे पसंद है, मुझे थोड़ी सी ज़्यादा ये चाहिए तो मैं थोड़ी सी मोटे परत से इसे ऊपर हम डाल रहे हैं। आप पतले चाहिए तो पतले भी आप इस तरह से डाल सकते हैं। ये हो गई हमारे तैयार। अब इसके ऊपर हम डाल लेते हैं बटर। ये हमने लिया है बटर। बटर को इसके ऊपर थोड़ी सी डाल लेंगे। आप चाहे तो अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा जैसे भी आप डालना चाहते हैं उसी हिसाब से डालनी है। मुझे थोड़ी सी कम चाहिए तो मैं थोड़ी सी कम बटर इसमें डाल रही हूँ। और ये हो गई तैयार। अब ये हमने गैस ऑन करके एक तवा हमने गरम कर लिया। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे। जिस साइड बटर लगाए उसके ऊपर पहले उसमें डाल देंगे और दूसरी साइड भी इसी तरह बटर इसे डाल देंगे। हमने बटर को तुरंत फिर फ्रिज से निकाला है, इसीलिए थोड़ी सी जम गई है। तो आप इसे थोड़ी सी पिघाल के भी इसमें आप डाल सकते हैं। और दूसरी जो हमने कट करके बनाए हैं उसके ऊपर भी डाल लेंगे। इसमें भी इस तरह से डाल दीजिए। अपने पसंद के हिसाब से बटर कम ज़्यादा कर सकते हैं। बटर के बदले में आप घी के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे दूसरी साइड पलट लेनी है। दूसरी साइड भी डाल दीजिए बटर। जब भी हम शॉप पे जाते हैं तो हमें इसी तरह फ्राई करके यानी मतलब सेक के इसे देते नहीं हैं। हमें ऐसे ही जैसे हमने कच्चे तैयार किए बस इसी तरह से ही हमें पैक करके दिया जाता है। तो आप अपने पसंद के हिसाब से चाहे ऐसे बिना सेके आप खाना चाहते हैं तो बिना सेके आप खा सकते हैं, या इसी तरह थोड़ी सी तवा में इसे इस तरह से सेक लीजिए फिर खाइए। इससे क्या होता है, बच्चे लोग के लिए अच्छा होता है। जो ब्रेड का कच्चापन है थोड़ी सी वो तो यह कम हो जाती है, कच्चापन दूर हो जाती है, तब तक इसे इस तरह से सेक लेनी है। और ये देखिए हमारे कितना अच्छा सेक के हमने तैयार हो गया है। इसी तरह बाकी जो भी हमने ब्रेड का तैयार किए हैं उन सभी को हम इसी तरह से सेक लेनी है, यानी इसी तरह से पका लेनी है। जैसे आपका अच्छा लगे आप अपने पसंद के हिसाब से आप ऐसे ही खाना चाहते हैं तो ऐसे ही खा सकते हैं, या इसी तरह से थोड़ी सी तवा में आप इसे सिकाई करके इस तरह से आप खा सकते हैं। और ये देखिए हमने इसी तरह से सभी को हमने थोड़ी सेक करके इसे तैयार कर लिए हैं। जैसे भी आपको आसान लगे स्क्वायर शेप में या ट्रायंगल शेप में, जैसे भी आप उसी तरह से अपने पसंद के हिसाब से इसे तैयार कर लीजिए। और ये देखिए हमने इसी तरह से तैयार कर लिए हैं। इसे हम काट के दिखाते हैं। ये देखिए कितना अच्छे से हमारे बन के तैयार हो गया है।
Mayonnaise sandwich. आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा ज़रूर। आई होप कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। हमारे इस तरह के और नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। फिर हम मिलते हैं और एक नई वीडियो के साथ। हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.